मुझे ऐसा लगता है कि 26 दलों की जो बैठक हुई है और जिस प्रकार से हर एक बात को चर्चा, विषय चर्चा के बाद निर्णय लिए जा रहे हैं, किसी का होना या ना होना बहुत महत्वपूर्ण नहीं है।
उनका बारह प्रतिशत वोट अभी भी उनके पास में और उनका ना होना आपको नहीं लग रहा कि एक नुकसान है?
देखिए, वो किसी के साथ नहीं है, ये उनकी पार्टी का विषय है, ये उनका निर्णय है।
विपक्ष के इंडिया गठबंधन की तो चर्चा है, लेकिन उत्तर प्रदेश में स्थिति क्या होगी? क्या जितने भी गठबंधन के साथ ही समाजवादी पार्टी के साथ में है वो इस स्थिति में है? बात करने के लिए हमारे साथ में सिराथू से विधायक, अपना दल कमेरावादी की नेता पल्लवी पटेल है। पल्लवी जी, कल गठबंधन की बैठक हुई, आपकी सर्वोच्च नेता वहां मौजूद थी। सीधा और सच्चा सवाल ये है, आपकी भूमिका क्या होगी? क्योंकि समाजवादी पर वैसे भी एक बड़ा दारोमदार है, कांग्रेस को कितनी सीटें देंगे, बाकी अलायंस को कितने देंगे, आप एक सहयोगी दल में अपने आप को कहां देख रहे हैं?
देखिए, अपना दल समाजवादी पार्टी नीतीश जी के साथ यहाँ पर नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी ताकत होगी विपक्ष की, जो भारतीय जनता पार्टी को हर मोर्चे पर विफल करने के लिए एक बहुत बड़ा हथकंडा साबित होगी। और मेरा ये मानना है कि अपना दल एक ऐसा संगठन है जो जब समाजवादी पार्टी के साथ 2022 में रहा तो भी हमने लोगों को अपनी तरफ डाइवर्ट करते हुए 12% वोट में एक वृद्धि कराने का काम किया है। और जब हमें मौका मिल रहा है इस देश की राजनीति और इस देश की सत्ता बदलने का, तो अपना दल बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा।
सीटों को लेकर के क्या संशय है? आप सीट पे सेटिस्फाइड है या उनके सिंबल पर कैंडिडेट लड़ाने पे सेटिस्फाइड हैं? क्योंकि वाजिब सी बात है, बड़ा हाथ समाजवादी पार्टी का होगा, कांग्रेस भी यहाँ दो दर्जन से ज्यादा सीटें मांग रही होगी।
देखिए, उद्देश्य बड़ा है और जिस प्रकार से दो दिन बैठक हुई है, बहुत ही गहन विचार विमर्श के बाद अभी सिर्फ अलायंस का नाम निकल के बाहर आया है और सीटें कितनी होंगी, किस प्रकार से लड़ा जाएगा, किसी सीटों की संख्या क्या होगी, उसका आधार क्या हो गया, मुझे ऐसा लगता है कि ये तमाम विषय पे बात करने के लिए हर सहयोगी पार्टी का शीर्ष नेतृत्व डिसाइड करेगा।
आपकी शीर्ष नेता ने पार्टी में अपना क्या स्टैंड रखा है? एक सहयोगी दल के तौर पर, एक छोटे दल के तौर पर आप क्या मानते हैं, क्या बात आपने उस फोरम पे रखी है?
देखिए, हमारे उस बैठक में हमारे दल की शीर्ष नेतृत्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राजमाता कृष्णा पटेल जी, राष्ट्रीय महासचिव जी के साथ गई थी और जहां पर हमने ये प्रयास किया है कि उत्तर प्रदेश की जनता का जो सबसे बड़ा एक दुविधा है कि जातिवार जनगणना होनी चाहिए, ताकि उनको उनकी हिस्सेदारी हर जगह, चाहे शिक्षा हो, चाहे दवा हो, चाहे रोजगार हो, चाहे सदन हो, उनकी आबादी के अनुपात में मिलनी चाहिए। इस बात को वहां के चर्चा विषय चर्चा में वहां पर समाहित कराते हुए हम ये इस उद्देश्य के साथ इस गठबंधन में हैं कि जो भी जिम्मेदारी हमारी सुनिश्चित की जाएगी, अपना दल उसमें हर कसौटी पर खरा उतरते हुए अपनी सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा।
सीट नहीं मिली तो वो ट्रांसफर कराने की स्थिति में अपना दल कमेरावादी है यूपी में?
सीट की महत्व हमारे लिए कभी नहीं रहा, चाहे 2022 का चुनाव रहा चाहे 2024 का। हमारे लिए मुद्दा आधारित राजनीति रही है और हमारा ये एम रहा है कि इस देश का दलित, पिछड़ा, शोषित जो समाज है, जिसकी लड़ाई हम लड़ते रहे हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के 9 साल के कार्यकाल में उसको जो ना टॉर्चर किया जा रहा है और उसके हाथों को कहीं ना कहीं रखा जा रहा है किनारे पांच किलो राशन का लालच दिखा करके। हम सिर्फ उस बात की लड़ाई लड़ना चाहते हैं, वही लड़ाई हमारी सर्वोपरि होगी।
आखिरी सवाल है, मायावती ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है, वो किसी के साथ नहीं है, खासतौर पर उत्तर प्रदेश में इंडिपेंडेंट लड़ेंगे। आपको लगता है उनका ना होना विपक्ष को नुकसान पहुंचाएगा या बीजेपी को फायदा?
मुझे ऐसा लगता है कि 26 दलों की जो बैठक हुई है और जिस प्रकार से हर एक बात को चर्चा, विषय चर्चा के बाद निर्णय लिए जा रहे हैं, किसी का होना या ना होना बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। जितने लोग साथ में हैं उनका एक साथ अच्छी तरीके से काम कर जाना महत्वपूर्ण हो जाता है।
बड़ा काडर है उनका, बारह प्रतिशत वोट अभी भी उनके पास में है और उनका ना होना आपको नहीं लग रहा कि एक नुकसान है?
देखिए, वो किसी के साथ नहीं है, ये उनकी पार्टी का विषय है, ये उनका निर्णय है, उसमें हम कुछ भी नहीं कह सकते।
बिल्कुल, अपना दल कमेरावादी भी तैयार है। हालांकि गठबंधन को लेकर के क्या चीजें उस पर अभी और जानकारी आना बाकी, लेकिन साफ है कि इस अलायंस को लेकर के विपक्ष में समाजवादी पार्टी आगे बढ़ रही है और उसके साथ ही भी उसके साथ नजर आते हैं। लखनऊ से रोहित कांत के साथ अभिषेक मिश्रा, UP Tak.